हेलो फ्रेंड्स आपकारीना कीचन रेस्पी में स्वागत है आज मैं तिलकुट की रेस्पी लेके आई हूँ जो काफी स्वादिश्ट होती है खाने में घर पे बहुत अराम से तिलकुट बन जाती है इसे रेबरी भी कहा जाता है बहहत ही स्वादिज्ट और करक बिल्कूर नहीं है बहत ही सौप्ट है अरामसे आप खा सकते हैं बहुत ही अच्छी बनती है तो चलिए इस रेषपी को हम बनाना शुरू करते हैं तो इस रेशपी को बनाने के लिए मैंने देखिए आधा किलो तील लिया है और 300 ग्राम मैंने गूर लिया है अब हम क्या करेंगे न कराही चरहाएंगे और कराही में बिना तेल के ही हम इसे रोष्ट कर लेंगे और रोष्ट इतना करेंगे जिससे जब हमारी तील से आवाज जाने लगीगी ना चटकने की तब तक हमें इसे रोस्ट करना है और थोड़ी तील जो है ना फूल के बरी-बरी दिखने लगेगी और चमकीली दिखने लगेगी तब हम समझ जाएंगे कि तील हमारी भून चुकी है और इसे हम लगातार चलाते हुए भूनेंगे क्योंकि फ्रेंड आप लोगों से रिक्ष्वेस्ट करना चाहती हूं अगर आप लोग को मेरा रेश्पी अच्छा लगता है तो इसे एक लाइक जरूर दे दीजिएगा हो सके तो अपने फ्रेंड सरकल में इसे ज़्यादा शेयर कर दीजिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब नही है आप दीख रही होगी किसा कलर जो हलका चेंज होने लगा है थोरी सी आवाज में भारी पन आ गई है मेरी क्योंकि मेरी तब ये थोरी ठीक नहीं है तो इसे इंग्नोर करिएगा तिल जो है भून चुकी है तो इसे हम अब एक प्लेट में निकाल लेंगे प्लेट में निकालने के बाद हम गूर को मेल्ट करेंगे तो देखें मैंने एक ग्लास पानी को कराही में डाल दिया है अब जितने गूर मैंने लिए थे सभी गूर को हम डाल देंगे और गूर तोड़ने की जरुवत नहीं है बहुत जल्दी मेल्ट हो जाती है यनी की गूर को तोरे फिर मेल्ट किये ऐसे भी डाल दीजिए तो आपको तीन से चार सेकेंड में एकदम मेल्ट हो जाती है देख लिजिए मेल्ट हो चुकी है थोरे बहुत बच गया तुरंत मेल्ट हो जाएगी है अच्छी तरह से मिल्ट हो चुकी है लेकिन हमें अभी और पकाना है जब तक चिपचिपी ना हो जाए अच्छी तरह से जब गूर जब हम कैसे पता चलेगा कि ये तील बनाएने लैक हो गिया है जब देखेंगे कराही में जो ये चासनी है वो एकदम हलकी हो जाए नीचे से छोड़ने लगे कराही और फिर नहीं तो एक तरीका ये भी है कि पानी का टोरी में ले लेंगे और उसमें डालके कि अगर तूट रही है कि अगर तूट जाती है तो सुचेंगे कि हमारी जो चासनी है परफिक्ट बनके तयार है अभी इसे हमें और पाकाना है अभी बिल्कुल नहीं हुई है देखिए अब जो है चासनी करीब करीब बनने पर हो गई है लेकिन थोड़ी सी से हमें और पकाना है भी और देखिए अब है कराही एकदम छोड़ चुकी है हमारी चासनी और हमने पानी में जाल की चेक भी कर लिया एकदम तूट जा रही है अब जो तील है ना हम कराही में डाल देंगे धिरे-धिरे करते वे चलाते रहेंगे और गूर और तील को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे लेकिन तील को अच्छी तरह से दोके साफ कर लीजेगा हो सकता है इसमें कंकर भी हो ऐसे साफ तील भी वजार में अब आराम से मिल जाते हैं देखिए अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया तील ओगूर को और हम इसे गैस से उतार लेंगे गैस से उतारने के बाद अब हाथ में हम पानी हलका लगाएंगे मैं दिखा नहीं पाएं क्योंकि कैमरा सेटिंग सही से नहीं हो पाया था फिर मैं दिखा देती हूं और इस तरह से हाथ में थोड़ी सी तिल लेके और देखे इस तरह से लेकिन हाथ में हलका पानी लगा के ही करिएगा कि हाथ में चिपकने का डर होता है और इसे हाथ में ऐसे थोड़ा हलका सब दबा देंगे प्रेस कर देंगे देखे इस तरह से थोड़ा सा तिल लेंगे और हाथ में इस तरह से दबा देंगे इसे तरह हम सारे तिलकुट को हम बना के तयार कर लेते हैं देखें हाथ में पानी लगा के ही बनाईएगा देखें मैंने सारे तिलकुट बना के तयार कर लिए है इसे रेवरी भी कहा जाता है रेवरी तिलकुट मरकर संक्रांत के लिए तयार है चलिए स्टार्ट करिए आप लोग भी खाना मेरे साथ थैंक यू फर वाचिंग कर दो मेंजब अवा है इसे पटू आप भी कहाँ लोग कर लिए घस ही हाँ स्टार्ट कर दो प्रेंजब रावा है कि खाना है फर विए स्टार्ट कर देखें टू आपने सार्ट